इस्राइल ने अपने दुश्मनों को ठिकाने लगाने की कसम खाई है तो दूसरी तरफ उसके दुश्मन भी इस्राइली शहरों को जमकर निशाना बना रहे है अब हिजबुला ने इस्राइली सेना को लगातार बेगर फिलिस्तिनियों के निशाना बनाने और पूर्व हमासनेता समर अलहज की हत्या के बाद आज करारा जवाब दिया है ताजा हमले में हिजबुला ने उतरी इस्राइल में इस्थित एक इस्राइली बेस पर दरजुन और जोन से एक के बाद एक कई हमले किये इस हमले में इस्राइल की तरफ से कई लोग घायल हुए है हिजबुला ने एक बयान में कहा है कि शनिवार को इस्लामिक रेजिस्टेंच सेनानियों ने मिचवे अल्लोन बेस पर आत्मगाती जोनों के जुन के साथ हवाई हमला किया ये हमला इस्राइल के सफेद शहर में हुआ है जिस इस्राइली बेस पर हमला हुआ है वहां से कुछी दूरी पर इस्राइल के उत्री कोर की सुरक्षा कर रहे सैनिकों का जमाबडा है और वहां आपात कालिन गोदाम भी मौजूद है हिजबुला ने कहा कि ये हमला शुकरवार को दक्षणी लेबनान के शहर सिडोन में हमास के एक अधिकारी की हत्या का जवाब था एक रिपोर्ट के अनुसार शुकरवार को लेबनान के सिडोन शेहर में एक इस्राइली ड्रोन हमले में हमास के अधिकारी समर अलहज की मौत हो गई थी इसी बीच इस्राइली ड्रोन और लड़ाको विमानों ने दक्षणी लेबनान के सीमावर्तिक शित्र में छे गावों और कस्बो पर दस हवाई हमले किये इस हमले में तीन आगरिक घायल हो गए और अठारा घर तबहा हो गए ये हमले हिजबुला ने इस्राइल के द्वारा गाजा में एक सप्ताह में पाँच स्कूलों में हमले कर सेक्डो फिलिस्तिनियों को मौत के घाट उतारने के बाद किये है बतादे कि विस्थापित फिलिस्तिनी इन स्कूलों में रहते थे जिसे इसराइल ने हमास का कंट्रोल बता कर इन स्कूलों में कई हवाई हमले किये थे इससे पहले कि इसराइली ड्रोन हमले बेशुकरवार को सिडॉन शहर के पूर्व में हमास के अफसर समरल हज की मौत हो गई थी इस बीश लेबनानी सैन्य सूत्रों ने नाम ना बतानी की शर्थ पर सिनुवा समाचार एजिंसी को बताया कि इसराइली ड्रोन और लड़ाकों विमानों ने दक्षनी लेबनान की सीमावरती इलाके में दिन में छे गावों और कजबों पर दस हवाई हमले किये जिसमें तीन नागरिक घायल हो चुके हैं और अठारा घर राक हो गए है उधर गाजा में IDF ने पिशलेक सप्ता में पांच स्कुलों को निशाना बना कर हवाई हमले किये हैं जिसमें सेक्डो विस्थापितों की मौथ हो गई जबकि कई घायल हैं वहीं दक्स अगस्त के एक भीशन हवाई हमले में 93 लोगों की मौके पर ही मौथ हो गई इसराइल द्वारा इस सरह के लगातार किये जा रही हमले को नागरिक सुरक्षा एजेंसी भयानक नरसंगहर बता चुकी है जबकि कि लगातार बता इसराइल सुरक्षा भाएल सुरक्षा रंगार प्राइध। जबकि टूब झाल